नमस्कार, आप देख रहे हैं Equality News और मैं हूं काजल आपके साथ। चलिए नजर डालते हैं आज की primetime खबरों में इस वक्त की बड़ी खबरों पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज सुबह नए संसद भवन की छत पर बने राष्ट्रीय प्रतीक अशोक स्तंभ का अनावरण किया। इस दौरान उन्होंने नई संसद के काम में लगे श्रमजीवी से बात भी की। इस वक्त लोकसभा स्पीकर ओम बिरला और केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी भी प्रमुखता से मौजूद थे।
गौरतलब है कि सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के तहत संसद भवन का निर्माण किया जा रहा है। नई इमारत का काम इस साल पूरा होने की उम्मीद है। हाल ही में हरदीप सिंह पुरी ने जताई थी। उसी की तर्ज पर आज प्रधानमंत्री के हाथों नए संसद भवन की छत पर बने राष्ट्रीय प्रतीक अशोक स्तंभ का अनावरण किया गया। राष्ट्रीय प्रतीक अशोक स्तंभ 9500 किलोग्राम के कुल वजन के साथ कांस्य से बना है और इसकी ऊंचाई 6.5 मीटर है। इसे न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग के सेंट्रल फ्लोर के शीर्ष पर कास्ट किया गया है। प्रतीक के समर्थन के लिए लगभग 6500 किलोग्राम वजन वाले स्टील की प्लेटफॉर्म का निर्माण किया गया है। इस स्तंभ को क्रेन के जरिए नए संसद भवन के छत पर स्थापित किया गया।
शिवसेना की लड़ाई चुनाव आयोग के पास पहुंच गई है। महाराष्ट्र के पूर्व सीएम और शिवसेना अध्यक्ष उद्धव ठाकरे ने कैविएट फाइल की है। उन्होंने चुनाव आयोग से कहा कि अगर एकनाथ शिंदे शिवसेना के चुनाव चिन्ह के लिए चुनाव आयोग के पास आते हैं तो हमारी बात सुने बिना कोई आदेश पारित न करे।
गौरतलब है कि हाल ही में शिंदे गुट के एक विधायक ने दावा किया था, जब पार्टी के ज्यादातर विधायक और सांसद उनके साथ हैं तो असली शिवसेना वही है। विधायक ने कहा था कि शिवसेना के चुनाव चिन्ह पर भी हमारा ही हक है। इससे पहले आज सुप्रीम कोर्ट ने उद्धव ठाकरे गुट को बड़ी राहत दी है। कोर्ट ने महाराष्ट्र के नवनिर्वाचित विधानसभा अध्यक्ष से पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के नेतृत्व वाले शिवसेना धड़े के विधायकों को अयोग्य ठहराने की मांग वाली याचिका पर आगे नहीं बढ़ने को कहा है। कोर्ट ने कहा कि महाराष्ट्र विधानसभा के नवनिर्वाचित अध्यक्ष राहुल नार्वेकर को सूचित किया जाना चाहिए कि उन्हें अदालत में सुनवाई होने तक अयोग्यता नोटिस पर फैसला नहीं करना चाहिए। शिवसेना ने औपचारिक रूप से महाराष्ट्र विधानसभा परिषद में विपक्ष के नेता पद का दावा किया है। मिली जानकारी के अनुसार दो दिन पहले शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे के नेतृत्व में शिवसेना के सभी विधान परिषद सदस्यों की एक बैठक हुई थी, जिसमें सर्वसम्मति से फैसला किया था कि उद्धव ठाकरे के पास पार्टी के मुख्य सचेतक को नियुक्त करने के सभी अधिकार है, क्योंकि शिवसेना के पास उच्च सदन विधान परिषद में सबसे अधिक विधायक है, इसीलिए स्वाभाविक रूप से विपक्ष के नेता का पद शिवसेना का है।
राष्ट्रीय लोकदल के अध्यक्ष जयंत चौधरी ने सभी विधायकों को 35% निधि दलितों पर खर्च करने को कहा है। जयंत चौधरी ने कहा, दलित और ओबीसी वर्ग से संबंधित मुद्दे सदन में उठाए जाए। इस संदर्भ में जयंत चौधरी ने आज नेता विधानमंडल दल राज्यपाल बलियान को पत्र भी भेजा। राष्ट्रीय लोकदल के अध्यक्ष जयंत चौधरी ने सोमवार को नेता विधानमंडल दल राज्यपाल बलियान को पत्र भेजा। इसमें उन्होंने लिखा, दलितों पर होने वाले उत्पीड़न पर नजर रखें और उन्हें न्याय दिलाने का प्रयास करें। उन्होंने कहा कि विधानसभा चुनाव से पहले मैंने अनुसूचित जनजाति वर्ग के लोगों की और उनके आवास की दयनीय स्थिति देखी है। जयंत ने पत्र में आगे लिखा, जब तक समाज के कमजोर वंचित तबके तक सरकारी योजना का लाभ नहीं पहुंचे तब तक बड़े परिवर्तन संभव नहीं है। इसीलिए मैंने विचार किया है कि हमारे दल के विधायकों की जो क्षेत्रीय विकास नीति है, 35% से अधिक आप सभी अपने क्षेत्र में अनुसूचित जाति वर्ग के कल्याण के लिए खर्च करेंगे। राजनीति के जानकारों की माने तो जयंत चौधरी की नज़र यूपी के 22% दलित वोटर्स पर है। ये वोटर्स यूपी में सरकार बनाने में अहम भूमिका निभाते हैं। ऐसे में अगर ये वोटर साथ देते हैं तो चुनाव में पार्टी के लिए बड़े मददगार साबित हो सकते हैं। इससे पहले शामली में उन्होंने अग्निवीर के विरोध में पेंशन छोड़ने का ऐलान किया था।
मध्य प्रदेश के मुरैना से आए एक मार्मिक वीडियो ने सबका दिल दहला दिया है। वीडियो में मार्मिकता की ऐसी एक तस्वीर सामने आई जो चंद घंटों में ही देश भर में बहुत तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। उसमें यह साफ दिख रहा है कि कैसे एक आठ साल का बच्चा अपने दो साल के भाई का शव गोद में लिए बैठा है और अपने पिता के आने की राह देख रहा है।
मध्य प्रदेश के मुरैना में मानवता को शर्मसार करने वाली घटना सामने आई है। घटना की सोशल मीडिया में जमकर आलोचना हो रही है। दरअसल मध्य प्रदेश के मुरैना में आठ साल के एक लड़के गुलशन की फोटो वायरल हो रही है। इस फोटो में देखा जा सकता है कि वो अपने दो साल के छोटे भाई के शव को गोद में लेकर सरकारी अस्पताल के बाहर कई घंटों तक बैठा रहा। बच्चे के इलाज के दौरान मुरैना अस्पताल में मौत हो गई। दरअसल बच्चे के पिता अपने छोटे मृत बेटे को घर ले जाने के लिए एम्बुलेंस की तलाश में गए थे। तब तक उनका बड़ा बेटा गुलशन अपने भाई का शव गोद में लेकर बैठा रहा। इस घटना को देखकर आक्रोशित लोगों ने अधिकारियों पर असंवेदनशील होने का आरोप लगाया है। घटना रविवार की बताई जा रही है और बच्चे के शव को मुरैना जिला अस्पताल के करीब 30 किलोमीटर दूर बड़फारा गांव ले जाना था, इसीलिए पिता एम्बुलेंस की तलाश में थे। वो वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है। अधिकारी ने बताया कि बच्चे की मौत के बाद उनके पिता जाटव ने अस्पताल के कुछ कर्मचारियों से एम्बुलेंस दिलवाने की मांग की, लेकिन उस समय वाहन उपलब्ध नहीं था। उन्होंने बताया कि बाद में एक पुलिस वाहन बच्चे के शव को जाटव के घर ले गया। बच्चे का नाम गुलशन है, जिसकी तस्वीर वायरल होने के बाद प्रतिक्रियाओं की बाढ़ सी आ गई है। भारतीय राष्ट्रीय संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष नीरज कुंदन ने मध्य प्रदेश एनएसयूआई अध्यक्ष आशुतोष चौकसे को ये निर्देश दिए कि पीड़ित परिवार से बात कर गुलशन की स्कूली शिक्षा की जिम्मेदारी ले एवं हर संभव मदद करने का आश्वासन भी दिया। वहीं एनएसयूआई द्वारा लिए गए इस फैसले की कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने तारीफ की है।
देश में हिमाचल प्रदेश से लेकर केरल तक भारी बारिश हो रही है।
आसाम के बाद अब गुजरात और महाराष्ट्र में भी बाढ़ से हालात बिगड़ गए हैं। तेलंगाना में गोदावरी नदी ने दूसरे खतरनाक स्तर के निशान को पार कर लिया है। वाटर लेवल पचास दशमलव चार फीट तक पहुंच गया है, जिससे भद्राचलम में बाढ़ आने की आशंका जताई जा रही है। अधिकारियों ने अलर्ट जारी कर दिया है। कर्नाटक में भी हाई अलर्ट है। दिल्ली एनसीआर और मध्य प्रदेश में सोमवार को बारिश हुई तो वहीं राजस्थान में अगले दो दिनों तक बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। उधर बिहार, झारखंड और उत्तर प्रदेश के कई इलाके अभी बारिश को तरस रहे हैं। यहाँ चार दिन बाद बारिश होने की उम्मीद जताई जा रही है। मौसम विभाग ने अगले पाँच दिनों तक गुजरात में भारी बारिश की भी संभावना जताई है। फिलहाल एनडीआरएफ की तेरह और एसडीआरएफ की सोलह प्लाटून की टीम तैनात की गई है। वडोदरा से एसडीआरएफ की एक प्लाटून मदद के लिए छोटा उदयपुर भेजी गई है। छोटा उदयपुर से 400, नवसारी से 550, वलसाड़ में 470 लोगों सहित राज्य में 3250 लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया गया है। राज्य में 10 जुलाई को भारी बारिश के कारण तीन सौ अट्ठासी सड़कें बंद रही।
primetime खबरों में आज के लिए इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए आप देखते रहिए Equality News. खबरों को और भी विस्तार से देखने के लिए आज ही हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।